चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव के तारिखों की घोचना करने के पूरु प्रदेश की उप्मुख्य मंत्री अरुन साव ने कहा कि भाजपा चुनाव के टीक बात भाजपा ने लोकसभा चुनाव के लिए अपनी तैयारिया शुरू कर दी थी भाजपा ने चतितगर के सभी 11 उम्मिदवारों की घोशना कर दी है जबकि कॉंगरेस के लिए 11 उम्मिदवार जुटाना मुश्किल हो रहा है। कॉंगरेस के पास उठाने के लिए कोई मुद्दा नहीं है उन्हें विकास के मुद्दों पर बात करने चाहिए। लेकिन वे नैतित्व हीन और दिश्टश हीन और यही कारण है कि कोई भी उनके टिकट पर चुनाओ लड़ना नहीं चाहता है। वही प्रशासनिक फेर बदल पर कॉंगरेस के बयान पर अरुन साओं ने कहा कि प्रशासनिक फेर बदल रूटिंग के प्रशासनिक काम है। विधानसभा के समयलन पार्टी ने प्रारम कर दिये हैं। हमारे ग्यारा के ग्यारा प्रट्यासी घोसित हो गए हैं। निश्य दुरुप से हम पुरी तरह से मजबूती से चुनाव के मैदान में हैं। आज काईरेस पारिटी के जो हालात हैं वो प्रत्यासी तैनी कर पा रहे हैं, क्योंकि काईरेस पारिटी के टिकेट पर कोई चुनाव लड़ने को तयार नहीं है, जनता का मूड देखकर, क्योंकि जनता ने तै कर रखा है 11 की 11 सीटे नरेंद्र मोदी जी की जोली में डालने के लिए, पिछले दस सालों में नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने, नरेंद्र मोदी जी ने आम जनता के जीवन में जो परिवर्तन लाने का काम किया है, दुनिया में भारत का मान सम्मान और गौरव बढ़ाया है, इसके कारण से आम जनता ने तै कर रखा है तिसरी बार फिर से नरेंदर मोदी जी को देश की बान दोर सौपने के लिए और इसलिए आज कांडरेश पार्टी प्रत्यासी तैने कर पारी है हमारे ग्यारा के ग्यारा प्रत्यासी घोशित हो गए हैं और चुनाओं की तैयारी में पुरी तरह से जूट गया है देखिए ये भरस्टाचार के आरोग में जिस प्रकार से कांडरेश के नेता पुरी तरह से पसे हुए है उन्हें कोई नयतिक अधिकार नहीं है भारती जनता पार्टी सुचीता पर भरोसा करती है भरस्टाचार पर जीरो टालरेंज की नेती अपनाती है पिछले पांस सालों में किसने राजनिती का इस्तर गिराया, किसने प्रसासनिक का इस्तर को गिराया, ये छतिर गड़ की जनता ने बखु भी देखा है और इसलिए नयतिक्ता की बात करना कांडरेश को कहीं भी धोभा नहीं देता है देखिए एक बहुत बड़े वर्ग के सम्मानी है और लगातार कांडरेश पारिटी में भी रहें भारती जनता पारिटी के सम्माई संस्कृत बोर्ड के अध्यक्स रहे उनकी घर वाप्ची हुई है बहुत सम्मानी समाज के वेक्ती है और इसलिए उनके खिलाब इस तरह की बाते करना कांडरेश को सोभा नहीं देता है देखिए प्रसासनिक फेर बदल ये रूटीन के प्रसासनिक काम है अधिकारियों को अलग-अलग समय पर अलग-अलग जुम्मेदादी देना ये प्रसासनिक ब्योस्था का सासनिक प्रणाली का हिस्सा है आज कांडरेश मुद़ा विहिन है केर मुद़्ों पर कांडरेश बात करना चाहती है आज बात करें देश के विकास पर कि 2014 से पहले देश के हालात क्या थे 2014 के बाद आज देश के हालात क्या है 25 करोड लोग गरिबी रेखा से बाहर आए है आज देश की अर्थ बेख्षा कैसे मजबूत हुई है देश में कैसे अधो समर्चना का विकास हुआ है देश की अर्थ तंतर कैसे मजबूत हुई है आज चार करोड से अधिक लोगों को प्रधान मंतरी आवास मिला है 11 करोड से अधिक लोगों के घरों में आवास बना है बात कांग्रेस पारिटी इन बातों पर करे कांग्रेस पारिटी आज मुद्दा भीहीन है नियत भी ही नहीं है इसलिए आज कोई कांगरेश पाइटी के टिकेट पर चुनागा लड़ना नहीं चाह रहा है जिस दिल से देश के प्रधान मंतरी बने हैं वो हमेशा से इज़ बात को कहते रहे है कि मेरे देश के 130 करोर भाईयों में बहनों जिस दिल से देश के प्रधान मंतरी बने हैं तब से उन्होंने देश को अपना परिवार माना है